हेलो फ्रेंड्स तो आज हम ELECTRICITY का नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने लगे हैं Electric Potential Potential Difference। चलो शुरू करते हैं। तो Electric Potential Potential Difference है क्या? मान लो ये इन्फिनिटी है, मान लो इन्फिनिटी है। इन्फिनिटी के मतलब अनंत, जैसे कि जितना हम सोच सकते हैं उतना। और ये मान लो कि चार्ज ना, कोई पॉइंट मान लो ए है, हमें जितना वर्क करना पड़ेगा इन्फिनिटी से एक पॉइंट को लाने के लिए, ठीक है, जितना हमें एक वर्क करना पड़ेगा एक चार्ज को, जितना भी चार्ज, एक चार्ज मान लो कि एक कूलम चार्ज को या कुछ, जितने भी कूलम मान लो चार्ज को लगाना है, कि चार्ज को हमें कितना वर्क करना पड़ेगा इन्फिनिटी से एक पॉइंट तक लाने के लिए, ये हमारे पास Electric Potential है, ठीक है। अब Potential Difference क्या है? मान लो ये चार्ज, ये मान लो पॉइंट बी है, ठीक है, और पॉइंट सी है, तो हमें कितना वर्क डन करना पड़ेगा किसी चार्ज को एक पॉइंट बी से पॉइंट सी को लाने में। Electric Potential क्या था कि इन्फिनिटी से किसी पॉइंट तक लाना है, और Potential Difference क्या है कि किसी फिक्स्ड पॉइंट से दूसरे फिक्स्ड पॉइंट तक लेके जाना है, ठीक है। इन दोनों में कितना वर्क डन करना पड़ेगा कि हमने जितना चार्ज लेके आना है, तो उसको कहते हैं Electric Potential और Potential Difference, ठीक है। तो यहाँ पे पढ़ लेते हैं। Electrons move only when there is a potential difference of electric pressure called the potential difference. This difference of potential may be produced by a battery consisting of one or more electric cells. These chemical action within the cell generates a potential difference across the terminals of the cell. ठीक है, अभी सही है, जो हम वैसे मान लो हम एक सर्किट जैसे भी बना रहे हैं, ये मान लो कि एक वो बना दिया हमने, एक बल्ब बना दिया, ठीक है, और यहाँ पे मान लो यहाँ मीटर लगा दिया, और तो ये जो है ना, ये एक मान, ये तो हम एक सेल है, चलो एक और लगा लेते हैं यहाँ पे। अभी मान लो बैटरी होगी, बैटरी का एक कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स है, ठीक है। तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज हम कहते हैं पॉजिटिव टर्मिनल है और नेगेटिव टर्मिनल है, तो ये पॉजिटिव नेगेटिव मतलब फील्ड्स बनी है तभी इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो चला है ना। अगर यहाँ पे मान लो कि Potential Difference ही ना होता कोई, Potential Difference क्या है कि यहाँ पे कोई फोर्स होनी चाहिए कि जो इलेक्ट्रॉन्स को मूव करवा दे। तो यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस की फॉर्मेशन होगी थी अट्रैक्शन के कारण, अब इलेक्ट्रॉन्स मूव करने लग गए। अगर यहाँ पे कुछ भी ना होता, मान लो कि अगर यहाँ पे कुछ भी ना होता, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस फॉर्म भी ना होते, तो इलेक्ट्रॉन्स को मूव करने की क्या जरूरत है? अट्रैक्शन बनी है, कोई फोर्स लगी है, तभी इलेक्ट्रॉन्स मूव कर पा रहे हैं ना, ठीक है। तो इस, इसके लिए मैं इसको हम फोर्स को क्या कहते हैं, Potential Difference है कि हमें कुछ भी वर्क डन करना पड़ेगा इस चार्ज को यहाँ से यहाँ तक लाने में, ठीक है। In order to maintain the current in a given electric circuit, the cell has to expend its chemical energy stored in it. अब ये जो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज मैंने कहा है, अब ये जो बने हैं, इसके लिए हमें है ना एनर्जी बैटरी को अंदर जो केमिकल रिएक्शन हम इलेक्ट्रोलिसिस वगैरह पढ़ते हैं, ठीक है, वो प्रोसेसेस हुए होंगे तभी जाके पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस की फॉर्मेशन हुई है, इनकी वजह से ही जो इलेक्ट्रॉन्स है मूव कर पा रहे हैं, ठीक है।
The electric potential difference is the work done to move a unit charge from one point to another. यहाँ पे Potential difference की मतलब मान लो हमारे पास न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन क्या आ जाएगा? Potential difference is work done upon unit charge. कितना में वरना वर्क डन करना पड़ा एक चार्ज को कई पॉइंट से किसी भी दूसरे पॉइंट तक लेके जाने में, ठीक है? The SI unit of electric potential difference is volt. Volt होती है Electric Potential Difference की, मतलब Potential Difference की हमारे पास यूनिट, और एक किसके नाम पे है? अलेक्जेंड्रो वोल्टा के नाम पे, साइंटिस्ट थे जिन्होंने मतलब काम किया था Potential Difference पे, ठीक है। और सिमिलरली जैसे हमने वन कूलम वन एम्पियर डिफाइन किया था, वन वोल्ट हो जाएगा। वन वोल्ट क्या हो जाएगा? वर्क डन की क्या होती है? जाउल्स। तो एक जाउल वर्क करना पड़ा एक कूलम को चार्ज लाने में, तो वन जाउल पर कूलम, ठीक है, वन वोल्ट हो गया, ठीक है। वन वोल्ट क्या हो गया? Potential difference between two points in a current connected conductor when one joule of work, एक जाउल ऑफ वर्क करना पड़ा कितने चार्ज को मूव करने के लिए? एक कूलम चार्ज मूव करने के लिए। तो वन क्या वोल्ट क्या हुआ? वन जाउल पर कूलम, ठीक है। The potential difference is made by instrument called voltmeter. जो Potential Difference होता है हम इसको किसके, जैसे हमने करंट में ये किया था एम एमीटर से, इसको हम वोल्ट मीटर में ये करते हैं। The voltmeter is always connected in parallel across the points between which the potential difference is to be measured. जो वोल्ट मीटर है इसको हम पैरेलल में लगाते हैं क्योंकि इसकी रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हाई होती है। अब रेजिस्टेंस अभी थोड़े से, अब थोड़ा सा आगे आएगा कि इसकी रेजिस्टेंस एमीटर की उल्टा क्या है, रेजिस्टेंस अप्रोक्सीमेटली जीरो मान के चलते हैं, और एक वोल्ट मीटर की रेजिस्टेंस हम इन्फाइनाइट मान के चल रहे हैं, ठीक है। वैसे तो एमीटर के भी थोड़ी बहुत रेजिस्टेंस होगी और वोल्ट मीटर की ऐसे ही नहीं है कि <clears throat> इतनी हाई रेजिस्टेंस की इन्फिनिटी तक पहुँच जाए। हम यहाँ पे जब बातें करके चलते हैं तो हम आइडियल लेके चलते हैं कि आइडियल एमीटर की रेजिस्टेंस होगी जीरो, आइडियल वोल्ट मीटर की रेजिस्टेंस होगी इन्फाइनाइट, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे क्वेश्चन है, how much work is done in moving a charge of two coulomb across two point seven potential difference और ट्वेल्व वोल्ट। तो सिंपल सी बात है, वर्क डन पूछा हुआ है हमारे पास क्या है, volt is equal work done upon charge, ठीक है। वर्क डन कितना हो, we into Q, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया, सिंपल twelve into two twenty four joules answer आ गया, ठीक है। तो अब आगे पूछा हुआ है, name a device that helps to maintain a potential difference across a conductor. Potential difference कौन मेंटेन करने चलता है? बैटरी, ठीक है। अगर, अगर सिंपल एक सेल लगा हुआ था, वैसे तो ज़्यादातर बैटरी लगाते हैं, एक सेल से तो काम चलता नहीं, ठीक है। तो इसके लिए हमने कह दिया battery. What is meant by saying that potential difference between two points is one volt. वही वन वोल्ट क्या है कि एक जॉल ऑफ वर्क करना पड़ा एक कूलम चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट लाने में, ठीक है। How much energy is given to each coulomb of charge passing through a six volt battery. तो ये पूछ रहे मतलब कितनी एनर्जी देनी पड़ी हमें एक, एक कूलम ऑफ चार्ज को सिक्स वोल्ट बैटरी, सिक्स वोल्ट की बैटरी से पास करने में, ठीक है। तो वही हम लगाएँगे, मतलब एनर्जी क्या है, वर्क डन, कोई भी वर्क डन हमें जो करना पड़ा, ठीक है। वर्क डन कितना पड़ा, we into Q. तो वोल्टेज ना बैटरी कितने वोल्ट की है, सिक्स वोल्ट, और चार्ज कितना पास करा, एक कूलम। तो हमें सिक्स जाउल वर्क करना पड़ा ताकि सिक्स वोल्ट बैटरी से एक कुलम चार्ज पास हो जाए, ठीक है? तो हमें सिक्स आवर वर्क करना पड़ा। Circuit डायग्राम बनाते हैं मतलब कि रिप्रेजेंटेशन दिखाते हैं कि बैटरी लगी हुई है मीटर लगा हुआ वोल्ट मीटर लगा हुआ है रियोस्टैट रेजिस्टेंस कुछ भी लगा हुआ है तो हम इसको Circuit डायग्राम से शो करते हैं, ठीक है? वो देखेंगे हम कौन से कौन से टूल्स वगैरह यूज़ करते हैं। It is often convenient to draw a schematic diagram in which the different components of circuit are represented by symbols conveniently used. कि हम एक Circuit डायग्राम बना लेते हैं और जो भी हमने इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह लगाने होते हैं, उनके लिए हमने स्पेशल सिग्नल सिम्बल्स दिए हुए हैं डिनोट किए हुए हैं, जिससे रिप्रेजेंट हो जाता है कि हाँ हमने यहाँ पे ये इंस्ट्रूमेंट लगाया है। अगर मान लो एमीटर लगाया तो ए से वोल्ट मीटर लगाया वी से, ठीक है? तो आगे देखते हैं। इलेक्ट्रिक सेल है, इसको कैसे डिनोट करेंगे? यहाँ पे ऐसे डिनोट करते हैं। यहाँ पे जो बड़ा वाला होता है उसको पॉजिटिव टर्म में कहते हैं नेगेटिव टर्म में जो छोटा वाला होता है, ठीक है? हमने इससे आइडेंटिफाई करना है। और बैटरी का कॉम्बिनेशन है सेल्स है तो हमने इस, ये लगाते जाना, ठीक है? वैसे बैटरी के भी आगे कॉम्बिनेशन होते हैं कि हमने ये जो सेल्स है पैरेलल में लगाया सीरीज़ में, वो इतना चलो आपको है नहीं, हम सीरीज़ में ही मान के चलते हैं, ठीक है? प्लग की और स्विच ओपन हमने मतलब स्विच लगाना है तो ऐसे डिनोट कर सकते हैं, या वैसे एक ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, जैसे स्विच अगर मान लो ओपन है ना तो हम ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, ठीक है? और प्लग की स्विच के स्विच जो क्लोज है, इसको डॉट से भी रिप्रेजेंट कर दिया, या इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है? ये बंद है मतलब ऐसे भी। वायर जॉइंट की मतलब <clears throat> कोई जॉइंट है मान लो ये वायर्स क्रॉसिंग विदाउट ज्वाइनिंग कि मतलब कि एक तार जो है ऊपर से क्रॉस कर रही है मतलब इसको बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, ये ऊपर से क्रॉस कर रही है बस। इलेक्ट्रिक बल्ब हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या ऐसे <clears throat> ये इजी मेथड है, इससे रिप्रेजेंट कर दिया। अब रेजिस्टेंस आगे बढ़ेंगे रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, ठीक है? और वेरिएबल रेजिस्टेंस और रियोस्टैट रियोस्टैट क्या है कि हम <clears throat> ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम किसी भी सर्किट रेजिस्टेंस चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मतलब मान लो ऐसे अटैच होता है ना तो हम इसके मतलब अगर जो एक्चुअल इंस्ट्रूमेंट देखेंगे वो उसमें बटन लगा होता है, इससे हम रेजिस्टेंस कम कर सकते हैं या इंक्रीज भी कर सकते हैं। तो इसको वेरिएबल रेजिस्टेंस और रियोस्टैट भी कहते हैं। एमीटर अब हमें पता है कि Electric current को मेजर करने के लिए यूज होता है, तो ये इसको <clears throat> ऐसे रिप्रेजेंट कर देते हैं। और वोल्ट मीटर ये हमने पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल्स ना बैटरी के हिसाब से देखने होते हैं कि जैसे करंट फ्लो कर रहा है तो उसके हिसाब से देखना होता है। ऐसे तो हमें कुछ पता नहीं है पॉजिटिव नेगेटिव है, तो हमने बैटरी के हिसाब से देखना होता है कि पॉजिटिव होगा कौन सा नेगेटिव टर्मिनल होगा। वो वोल्ट मीटर जैसे पॉजिटिव नेगेटिव, तो यहाँ पे वोल्टेज हमने देखने के लिए यूज होता है। तो चलो आगे हम ओम्स लॉ पढ़ेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलो thank you.